हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका study 99% यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको गुणनखंड ज्ञात करना सिखाऊंगा। तो देखिए पहला क्वेश्चन है आपका six A square B plus अट्ठारह ए बी स्क्वायर, ठीक है, इसका भी आपको गुणनखंड ज्ञात करना है। और दूसरा का क्वेश्चन है आपका अट्ठारह एक्स क्यूब प्लस बारह एक्स पावर चार माइनस दस एक्स स्क्वायर, ठीक है, इसका भी आपको गुणनखंड ज्ञात करना है। तो दोनों ही सवालों को एकदम ही आसान तरीके से मैं गुणनखंड ज्ञात करना सिखाऊंगा, ठीक है। तो इसको सॉल्व करते हैं। देखिए आपको इसमें सबसे पहले क्या करना है, देखिए यहाँ पर इसमें से आपको कॉमन लेना है छः और अट्ठारह में से ए स्क्वायर और इसमें से, ठीक है, इस ए में से, और बी है यहाँ पर, यहाँ पर बी स्क्वायर, तो इन सभी संख्याओं में से आपको कॉमन लेना है, ठीक है। तो देखिए छः और अट्ठारह में क्या कॉमन होगा, तो आपको वह बड़ी से बड़ी संख्या कॉमन लेना है जो दोनों को काटे, ठीक है। तो देखिए छः और अट्ठारह में अगर हम लोग छः लेंगे तो छः से छः भी कट जाएगा और छः से अट्ठारह तीन बार में कट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर छः कॉमन हो जाएगा छः और अट्ठारह में, ठीक है। और इस ए स्क्वायर और ए में से छोटी संख्या कॉमन ले लेंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए ए के पावर दो घात है, यहाँ पर एक घात है, तो इस ए को कॉमन ले लेंगे, ठीक है। और यहाँ पर देखिए बी है, यहाँ पर बी स्क्वायर है, तो इसमें एक घात है, इसमें दो घात है, तो इस बी को कॉमन लेंगे, ठीक है। यहाँ पर बी लिख देंगे, ठीक। अब यहाँ पर एक कोष्टक बना लेंगे। अब क्या करेंगे, इस सिक्स ए बी से इसमें भाग देंगे सिक्स ए स्क्वायर बी में, तो भाग देते हैं। देखिए सिक्स ए स्क्वायर बी में सिक्स ए बी से भाग देंगे, जितना आएगा यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है। तो देखिए छः से छः कटेगा, बी से बी कट जाएगा, ए से ए स्क्वायर को काटेंगे तो ए स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं, ए गुणते ए बटा के हो जाएगा, ए से ए कट जाएगा तो क्या बचेगा ऊपर ए, तो यहाँ पर लिख देंगे ए, ठीक है। फिर यहाँ पर प्लस का चिन्ह, फिर यहाँ पर देखिए इस अट्ठारह ए बी स्क्वायर में सिक्स ए बी से भाग देंगे, ठीक है। तो देखिए भाग देते हैं अट्ठारह ए बी स्क्वायर बटा के सिक्स ए बी, ठीक है, ए बी। अब देखिए छः से भाग देंगे, छः त्रि अट्ठारह तीन बार में कटेगा, बी से बी से यहाँ पर कितना था, यहाँ पर बी स्क्वायर था, ठीक है, यहाँ पर स्क्वायर रहेगा, यहाँ पर ए से ए कटेगा, बी से काटेंगे तो ये ए इसमें का एक बी बच जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे क्या, थ्री और बी, थ्री बी लिखेंगे, ठीक है। ये हो गया आपका गुणनखंड। देखिए दूसरा का क्वेश्चन है आपका अट्ठारह एक्स क्यूब प्लस बारह एक्स पावर चार माइनस दस एक्स स्क्वायर। अट्ठारह बारह और दस में से सबसे पहले कॉमन लेंगे, ठीक है। तो अट्ठारह बारह और दस में से वह संख्या कॉमन लीजिए जो बड़ी से बड़ी हो और इन तीनों संख्याओं को काट दे। तो इसमें से देखिए अगर हम लोग दो लेंगे तो दो नौ अट्ठारह, नौ बार में कटेगा, दो छः के बारह, छः बार में कटेगा बारह, और दस को काटेंगे तो दो पच्चीस दस, पाँच बार में। इससे अगर बड़ी संख्या लेंगे, अगर तीन लेते हैं तो तीन छः का अट्ठारह, छः बार में कटेगा, बारह को काटेंगे तीन चौको बारह, चार बार में, दस को काटेंगे तो कट से कटेगा ही नहीं, तो क्या करेंगे दो को ही कॉमन ले लेते हैं।
अब देखिए यक्स क्यूब और एक्स पावर फोर और एक्स स्क्वायर में से आपको कॉमन लेना है, तो क्या करेंगे, जिस पर घातें छोटी हो कम हो उसको कॉमन ले लेंगे। यहाँ पर एक्स स्क्वायर कॉमन ले लेंगे, ठीक है, तो हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर कॉमन। अब आपको क्या करना है, टू एक्स स्क्वायर से इसमें भाग देना है। तो आप क्या भाग यहाँ पर देते हैं अट्ठारह एक्स क्यूब में दो एक्स स्क्वायर से, ठीक है। देखिए दो से भाग देंगे, दो नौ दो एक कम दो, दो नौ अट्ठारह, नौ बार में कटेगा। एक्स स्क्वायर से एक्स क्यूब में भाग देंगे तो इसको आप क्या लिख सकते हैं, यक्स गुणते यक्स गुणते यक्स, और इसको एक्स स्क्वायर एक्स गुणते यक्स, दो एक्स से दो एक्स कटेगा, यहाँ पर एक्स बचेगा, तो यहाँ पर कितना बचेगा, यहाँ पर था कितना नौ, नौ एक्स हो जाएगा, ठीक है। नौ का एक्स में गुणा कराएंगे तो हो जाएगा नौ एक्स, तो यहाँ पर लिख देंगे नौ एक्स, ठीक है। और यहाँ पर प्लस का चिन्ह है तो प्लस लिखेंगे। अब देखिए इस दो से भाग देंगे बारह में, दो छः के बारह छः आएगा, और एक्स स्क्वायर से एक्स पावर चार में भाग देंगे तो दो एक्स कट जाएगा इसमें से, ठीक है, तो बचेगा एक्स पावर टू, फिर माइनस दो दो एक्स स्क्वायर से देखिए दो से दस में भाग देंगे तो दो पच्चीस दस पाँच बार, और एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा तो कितना बचेगा, इतना ही, तो ये आपका gunankhand हो जाएगा, ठीक है। टू एक्स स्क्वायर कोष्टक में नौ एक्स प्लस छः एक्स स्क्वायर माइनस पाँच। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको एकदम अच्छे से समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।